हेलो दोस्तों, मैं गुरदीप सिंह यूट्यूब चैनल StudyHUB में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, यह वीडियो ब्लड टॉपिक का सेकंड पार्ट है। इस वीडियो में अपने डिस्कस करेंगे WBC और PLATELETS के बारे में। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो दोस्तों, ब्लड टॉपिक के पिछले पार्ट में हमने Rbc के बारे में तो पढ़ लिया था कि Rbc क्या होती है। तो इस वीडियो में अपने सबसे पहले समझते हैं WBC के बारे में। WBC यानी व्हाइट Blood Corpuscles, या इसे कहते हैं श्वेत रक्त कणिकाएं, या इसे कहते हैं श्वेताणु, या फिर इन्हें कहते हैं ल्यूकोसाइट्स। तो WBC के अलग-अलग नाम हैं, इनका ध्यान रख लेना। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं WBC के आकार की। तो WBC का जो आकार होता है ये होता है अमीबा के समान, यानी WBC का कोई निश्चित आकार नहीं होता, यानी अनियमित आकार की होती है WBC। और यदि अपने बात करें मनुष्य में WBC की संख्या की, तो एक वयस्क मनुष्य में WBC की जो संख्या होती है वो होती है 4000 से 11000 प्रति घन मिलीमीटर। और यदि एवरेज में बात करें तो एक वयस्क मनुष्य में WBC की संख्या होती है लगभग 7000 प्रति घन मिलीमीटर। देखो दोस्तों, WBC की ये जो संख्या होती है, ध्यान देना, यदि रक्त में WBC की संख्या अनियमित रूप से बढ़ने लग जाती है, यानी यदि रक्त में WBC की संख्या 11000 प्रति घन मिलीमीटर से अधिक हो जाती है, तो इस कंडीशन को कहते हैं ल्यूकेमिया, यानी ब्लड कैंसर। और यदि रक्त में WBC की जो संख्या है ये कम होने लग जाती है, यानी यदि रक्त में WBC की संख्या 4000 प्रति घन मिलीमीटर से कम हो जाती है, तो इस स्थिति को कहते हैं ल्यूकोपेनिया। WBC की संख्या से रिलेटेड ही ध्यान रखना दोस्तों कि जो HIV और टाइफाइड रोग होते हैं, इन दोनों रोगों में WBC की जो संख्या है ये सामान्य से कम हो जाती है। इसके अलावा यदि अपने रक्त में WBC और Rbc के अनुपात की बात करें तो एक वयस्क मनुष्य के रक्त में Rbc और WBC का जो अनुपात होता है वो होता है 600 अनुपात 1, यानी Rbc कितनी होती है 600 और WBC कितनी होती है 1, यानी कि 600 Rbc के बीच में एक WBC होती है, यानी रक्त में WBC से कहीं ज्यादा होती है Rbc। देखो दोस्तों, ये जो WBC होती है, WBC का जो व्यास होता है ये होता है 12 से 20 माइक्रोमीटर और Rbc का व्यास कितना होता है 7.5 माइक्रोमीटर। यानी जो WBC होती है, WBC का व्यास Rbc से ज्यादा होता है, यानी WBC Rbc से बड़ी होती है।
ध्यान रखना दोस्तों, ये जो WBC होती है, इस WBC में किसी भी प्रकार का कोई पिगमेंट नहीं पाया जाता, जिसके कारण क्या होता है, ये जो WBC होती है ये रंगहीन होती है, यानी WBC का कोई रंग नहीं होता। इसके अलावा दोस्तों, यदि अपने बात करें WBC के निर्माण की, कि WBC का निर्माण होता कहाँ है, तो WBC का जो निर्माण होता है ये मुख्य रूप से तो होता है अस्थि मज्जा में, यानी बोन मेरो में। इसी में ध्यान रखना दोस्तों कि जो Rbc तथा WBC होती है, इन दोनों का जो निर्माण होता है ये होता है बोन मेरो की हिमेटोपोइटिक स्टेम सेल्स में। देखो दोस्तों, WBC का मुख्य रूप से तो निर्माण होता है बोन मेरो में। इसके अलावा कभी-कभी लिम्फ नोड, यकृत और जो प्लीहा होती है, इनमें भी WBC का निर्माण होता है। तो ध्यान रख लेना दोस्तों कि WBC का निर्माण तो होता है अस्थि मज्जा, लिम्फ नोड, यकृत और प्लीहा में, और WBC की जो मृत्यु होती है ये होती है रक्त में, यानी रक्त को ही WBC का कब्रिस्तान कहा जाता है। इसके अलावा यदि अपने बात करें WBC के जीवन काल की, तो WBC का जो जीवन काल होता है ये होता है 4 से 5 दिन का। देखो दोस्तों, ये जो WBC होती है ये केंद्रक युक्त होती है, यानी WBC में केंद्रक उपस्थित होता है। बल्कि जो Rbc होती है, Rbc में केंद्रक नहीं होता, सिर्फ ऊंट व लामा को छोड़कर, यानी ऊंट और लामा ही ऐसे प्राणी हैं जिनकी Rbc में केंद्रक पाया जाता है। बाकी जितने भी प्राणी हैं सभी प्राणियों की Rbc में केंद्रक नहीं पाया जाता। तो WBC क्या होती है? केंद्रक युक्त होती है, यानी कि WBC में केंद्रक पाया जाता है। और यदि अपने बात करें कि WBC का शरीर में क्या योगदान होता है, यानी WBC का कार्य क्या होता है, तो ध्यान रखना दोस्तों कि जो WBC होती है ये हमारे शरीर के इम्यून सिस्टम को बढ़ाती है, यानी शरीर की जो प्रतिरक्षा प्रणाली होती है उसको बढ़ाती है WBC। इसके अलावा शरीर को संक्रमित करने वाले जो रोगाणु होते हैं, इन रोगाणुओं को नष्ट करने का कार्य भी कौन करती है? WBC करती है। और शरीर में जो मृत कोशिकाएं होती हैं, इन मृत कोशिकाओं का भक्षण भी WBC करती है। इसलिए ये जो WBC होती है, इस WBC को कहते हैं सैनिक कणिकाएं, यानी WBC को कहते हैं शरीर के सैनिक, यानी कि शरीर के सिपाही। अब बात करते हैं WBC के टाइप्स के बारे में, यानी WBC के कौन-कौन से प्रकार होते हैं। तो ध्यान रखना दोस्तों, ये जो WBC होती है, WBC के दो प्रकार होते हैं। पहला प्रकार होता है कणिकाणु, या इसे कहते हैं कणिकामय श्वेताणु, या इसे कहते हैं ग्रेन्युलोसाइट। और WBC का जो दूसरा प्रकार होता है वो होता है अकणिकाणु, या इसे कहते हैं कणिका रहित श्वेताणु, या इसे कहते हैं एग्रेन्युलोसाइट।
इसमें जो ग्रेनुलोसाइट प्रकार होता है, इस ग्रेनुलोसाइट प्रकार के पुनः तीन प्रकार होते हैं, यानी ग्रेनुलोसाइट WBC तीन प्रकार की होती है। पहला न्यूट्रोफिल, दूसरा इओसिनोफिल और तीसरा बेसोफिल। इन तीनों प्रकारों में ध्यान रखना कि जो न्यूट्रोफिल WBC होती है ये रक्त में संख्या की दृष्टि से सबसे अधिक पाई जाने वाली WBC होती है, यानी WBC की कुल संख्या का बासठ प्रतिशत होती है न्यूट्रोफिल। इसके अलावा जो न्यूट्रोफिल होती है ये एक प्रकार की भक्षण कोशिका होती है। और जो इओसिनोफिल WBC होती है ये WBC की कुल संख्या का होती है 2.5 प्रतिशत। और जो बेसोफिल WBC होती है ये WBC की कुल संख्या का होती है 0.5 प्रतिशत, यानी कि रक्त में संख्या की दृष्टि से सबसे कम पाई जाने वाली WBC होती है बेसोफिल WBC. तो ध्यान रखना दोस्तों, रक्त में सबसे अधिक संख्या में जो WBC पाई जाती है वो पाई जाती है न्यूट्रोफिल WBC, और रक्त में सबसे कम संख्या में जो WBC पाई जाती है वो पाई जाती है बेसोफिल WBC. तो न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल और बेसोफिल ये तो हैं ग्रेन्युलोसाइट WBC के प्रकार। दूसरे प्रकार की जो ए ग्रेन्युलोसाइट WBC होती है ये होती है दो प्रकार की। तो कौन-कौन से प्रकार होते हैं ए ग्रेन्युलोसाइट WBC के? पहला होता है लिम्फोसाइट यानी लसिकाणु, और दूसरा प्रकार होता है मोनोसाइट यानी कि एक केंद्रकाणु। इन दोनों प्रकारों में ध्यान रखना कि जो लिम्फोसाइट WBC होती है ये WBC की कुल संख्या का होती है तीस प्रतिशत। इसके अलावा इंपॉर्टेंट पॉइंट में ध्यान रखना कि आकार में जो सबसे छोटी WBC होती है वो यही लिम्फोसाइट WBC होती है। ये जो लिम्फोसाइट WBC होती है ये निर्माण करती है एंटीबॉडीज का यानी प्रतिरक्षी का, जिसके कारण ये जो लिम्फोसाइट WBC होती है ये बीमारी पैदा करने वाले जो रोगाणु होते हैं उनको मारने और मृत कोशिकाओं को पहचान करके नष्ट करने का कार्य करती है। दोस्तों ध्यान रखना, जो एचआईवी रोग होता है, एचआईवी रोग में जो लिम्फोसाइट WBC होती है ये मर जाती है, जिसके कारण शरीर में जो इम्यूनिटी होती है वो खत्म हो जाती है। यानी जो एचआईवी रोग होता है ये मानव प्रतिरक्षा प्रणाली को प्रभावित करता है। तो ध्यान रख लेना, एचआईवी रोग में लिम्फोसाइट WBC मर जाती है। और दूसरी जो मोनोसाइट WBC होती है ये WBC की कुल संख्या का होती है पांच प्रतिशत। और यदि आकार में बात करें तो WBC में सबसे बड़ा आकार होता है मोनोसाइट WBC का, और रक्त कणिकाओं में भी जो सबसे बड़ा आकार होता है वो मोनोसाइट WBC का ही होता है। इसके अलावा जो मोनोसाइट WBC होती है ये होती है भक्षणकारी, यानी मृत कोशिकाओं को खाने का कार्य करती है मोनोसाइट WBC.
तो ये तो हो गई WBC के बारे में जानकारी। अब बात करते हैं PLATELETS के बारे में। PLATELETS जिसे पट्टिकाणु भी कहते हैं, PLATELETS को बिंबाणु भी कहते हैं। इसके अलावा जो PLATELETS होती हैं इन्हें कहते हैं थ्रोम्बोसाइट्स। तो सबसे पहले बात करते हैं PLATELETS के व्यास की। तो PLATELETS का जो व्यास होता है ये होता है 2 से 4 माइक्रोमीटर, यानी रक्त कणिकाओं में सबसे छोटी होती है PLATELETS. और यदि अपने बात करें मनुष्य में PLATELETS की संख्या की, तो एक वयस्क मनुष्य में PLATELETS की जो संख्या होती है वो होती है 3 लाख प्रति घन मिलीमीटर। लेकिन कुछ कंडीशन में क्या होता है, PLATELETS की जो संख्या होती है ये असामान्य हो जाती है, यानी PLATELETS की संख्या या तो सामान्य से कम हो जाती है या सामान्य से अधिक हो जाती है। पहली कंडीशन को कहते हैं थ्रोम्बोसाइटोपेनिया। देखो दोस्तों, ये जो थ्रोम्बोसाइटोपेनिया स्थिति होती है, इस स्थिति में क्या होता है, अस्थि मज्जा में जो PLATELETS का निर्माण होता है वो सामान्य से बहुत कम होता है, यानी अस्थि मज्जा में बहुत कम PLATELETS का निर्माण कहलाता है थ्रोम्बोसाइटोपेनिया। और यह कंडीशन होती कब है? डेंगू रोग में। डेंगू रोग में क्या होता है, PLATELETS की जो संख्या होती है यह कम हो जाती है। और दूसरी कंडीशन होती है थ्रोम्बोसाइटोथीमिया यानी थ्रोम्बोसाइटोसिस। देखो दोस्तों, ये जो थ्रोम्बोसाइटोसिस या फिर जो थ्रोम्बोसाइटोथीमिया स्थिति होती है, इस स्थिति में क्या होता है, जो बोन मैरो होती है यानी जो अस्थि मज्जा होती है, ये PLATELETS का ज्यादा निर्माण करने लग जाती है। तो बोन मेरो के द्वारा PLATELETS का सामान्य से ज्यादा निर्माण कहलाता है थ्रोम्बोसाइटोसिस यानी थ्रोम्बोसाइटोथीमिया। अब बात करते हैं कि PLATELETS का निर्माण कहां होता है। तो ध्यान रखना दोस्तों, RBC, WBC और PLATELETS, इन तीनों रक्त कणिकाओं का निर्माण बोन मेरो में ही होता है। यहां आपको ध्यान रखना है कि बोन मेरो की कौन सी सेल में किस रक्त कणिका का निर्माण होता है। तो RBC और WBC के बारे में अपने बात कर ही चुके हैं कि RBC और WBC का जो निर्माण होता है वो होता है बोन मेरो की हिमेटोपोइटिक स्टेम सेल्स में। और जो PLATELETS होती है, PLATELETS का निर्माण होता है बोन मेरो की मेगाकैरियोसाइट्स में। ध्यान रख लेना, बोन मेरो की कौन सी सेल में PLATELETS का निर्माण होता है? मेगाकैरियोसाइट्स में। और PLATELETS की मृत्यु कहां होती है? यकृत और प्लीहा में, यानी यकृत और प्लीहा को ही कहते हैं PLATELETS का कब्रिस्तान।
इसके अलावा PLATELETES में भी RBC की तरह केंद्रक नहीं पाया जाता, यानी PLATELETES भी RBC की तरह केंद्रक विहीन होती है। यदि अपने PLATELETES के जीवन काल की बात करें तो PLATELETES का जो जीवन काल होता है वो होता है 5 से 7 दिन का। इसके अलावा जो PLATELETES होती हैं, PLATELETES का शरीर में कार्य क्या होता है? तो ध्यान रखना, PLATELETES का कार्य होता है रक्त का थक्का बनाना, यानी चोट वगैरह लगने पर जो रक्त का थक्का बनता है वो PLATELETES के कारण ही बनता है। तो दोस्तों इस विडियो में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में अपने बात करेंगे ब्लड क्लॉटिंग की, यानी रक्त का थक्का बनता कैसे है। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यूट्यूब चैनल StudyHUB को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.